जय हिंद दोस्तों, आप सबका आज के editorial discussion एंड Analysis के वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, शुरू करने से पहले मैं आप सबको, हमारे सारे व्यूअर्स को, सब बच्चों को दशहरे की शुभकामनाएं देना चाहूंगा। Wish you all a very very happy Dussehra. दोस्तों, हमारी पूरी टीम की तरफ से आपको बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। उम्मीद करते हैं, दुआ करते हैं कि आपके सपने, आपकी मनोकामनाएं पूरी हों और हमारी तरफ से आपके जो लव्ड वंस हैं, आपकी जो फैमिलीज हैं, उनको भी बहुत सारा प्यार, ढेर सारा प्यार। तो दोस्तों, शुरू करने के लिए आज आर्टिकल्स की अगर हम बात करें तो दो आर्टिकल्स हम डिस्कस करेंगे। हिंदू का न्यूज़पेपर आज नहीं आया था, ई पेपर नहीं आया, उसका फिजिकल पेपर नहीं आया। Indian Express का पेपर आया था, लेकिन उसमें से एक आर्टिकल मुझे थोड़ा इंपॉर्टेंट लगा जहां पे मिशन कर्मयोगी की बात करी गई है, तो ये Polity and Governance से रिलेटेड है। और एक आर्टिकल दोस्तों आईआर से संबंधित, यहाँ पे बात करी जा रही है, ये Hindustan टाइम्स में आया article, why China's economy faces serious headwinds. Now अब जैसे कई बार होता है कि छुट्टी हो, फेस्टिवल हो तो न्यूज़पेपर्स नहीं आते हैं, लेकिन मैं बार बार एम्फसाइज करता हूँ दोस्तों कि और भी न्यूज़पेपर्स हैं। केवल ये कहना कि सिर्फ जो बातें हिंदू में आती हैं वही इंपॉर्टेंट हैं या जो बातें Indian Express में आती हैं वही इंपॉर्टेंट है। फ्रॉम टाइम टू टाइम मेरी कोशिश रहती है एटलीस्ट हफ्ते में एक या दो दिन कुछ ऐसे लेक्चर्स भी आपके साथ शेयर करूं, कुछ ऐसे टॉपिक्स आपके साथ शेयर करूं जो कि फाइनेंशियल एक्सप्रेस में से हो, बिजनेस लाइन में से हो, Hindustan टाइम्स में से हो। तो वही कोशिश जारी है। एंड बाकी दोस्तों शुरू करेंगे आज की चर्चा, बहुत ब्रीफ रखेंगे। तो यहाँ पे बात करी गई है कि why China's economy faces serious headwinds. अब देखिए क्या है, अभी जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना है उसकी ट्वेंटियथ जो ट्वेंटियथ मीटिंग है, कांग्रेस मीटिंग है, वो भी कुछ ही दिनों में होने वाली है। अब उम्मीद ये है कि जी जिनपिंग कंटिन्यू करेंगे प्रेसिडेंसी, और जी जिनपिंग तो चाहते हैं कि भी वो लाइफ लॉन्ग मरते दम तक वो ही प्रेसिडेंट रहें चाइना के। और जी जिनपिंग का ये जो आइडिया है कि जो सोशलिज्म, बिकॉज चाइना को रेड कैपिटलिस्ट भी कहा जाता है, कि कहने को तो वो कम्युनिस्ट कंट्री है लेकिन कहीं ना कहीं कैपिटलिज्म को भी वो फॉलो करते हैं। तो ये बात ना बहुत फेमस है, ये हम लाइन भी बहुत पढ़ते रहते हैं न्यूज़पेपर्स में कि चाइनीज कम्युनिज्म और Chinese socialism it's very unique in its own, because उसमें कुछ चाइनीज करेक्टरिस्टिक्स होते हैं। तो वो चाइनीज करेक्टरिस्टिक्स हैं कि जी जिनपिंग के करेक्टरिस्टिक्स हैं। हम ये सब जानते हैं कि जी जिनपिंग के में भी एक टेंडेंसी है, एक टोटलिटेरियन लीडर हैं वो भी, एक अथॉरिटेटिव लीडर हैं वो भी। तो जैसे अब जी जिनपिंग हो गए, व्लादिमीर पुतिन हो गए, अब इनमें ऐसे टेंडेंसीज हैं कि भाई हम जब तक जिंदा हैं तब तक हम प्रेसिडेंट रहेंगे और हमारी ही इकोनॉमिक फिलोसफी चलेगी, हमारी ही गाइडेंस चलेगी, इकोनॉमिक सिस्टम हमारे ही फिलोसफी के हिसाब से चलेंगे। लेकिन चलो अब चाइना में जो भी चलता आ रहा है, लेकिन चलो वो चाइना की अपनी हेडेक है। लेकिन अभी फिलहाल क्या है कि चाइना की जो इकोनॉमी है वो कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं दिखाई दे रही है। चाइना की इकोनॉमी में आने वाले समय में काफ़ी कॉन्ट्रैक्शन आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। तो अब जैसे अभी कोविड के चलते भी चाइना को बहुत क्रिटिसाइज करा गया था, और कोविड के चलते ये बात भी सबके सामने एक्सपोज हुई कि दुनिया भर में सभी देशों की डिपेंडेंसी चाइना के ऊपर कितनी ज़्यादा है।
अब चलो हम अपने आप को, इंडिया अपने आप को फार्मेसी ऑफ द वर्ल्ड कहता है, लेकिन जो एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स हैं वो तो हम चाइना से ही इंपोर्ट करते हैं। फिर उसी तरह से जो क्रिटिकल मिनरल्स हैं, अगर हम उसकी बात करें, वो भी बहुत अबंडेंस में चाइना में पाए जाते हैं। चाइना के पास वो टेक्नोलॉजी है कि वो क्रिटिकल मिनरल्स को एक्सट्रैक्ट कर सकता है, प्रोसेस कर सकता है, रेयर अर्थ एलिमेंट्स जिसको हम कहते हैं। और जैसे कि आप जानते ही होंगे कि इस तरह के एलिमेंट्स, इस तरह के जो रेयर अर्थ एलिमेंट्स हैं, इसकी रिक्वायरमेंट रहती है सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग में, सेमीकंडक्टर टेक्नोलॉजीज में। तो क्या कारण है कि चाइना की इकोनॉमी में डाउनफॉल आने को दिख, अब चाइना की इकोनॉमी में डाउनफॉल आ सकता है? एक तो है चाइना की जीरो कोविड पॉलिसी। तो पहले तो जीरो कोविड पॉलिसी क्या है वो हम समझ लें। अगर आपको नहीं दिखा तो अभी मैं अपने आप को हाइड कर लेता हूं, आप अभी यहाँ पे देख सकते हैं। तो चाइना की जीरो कोविड पॉलिसी बात करती है कि कैसे कंप्लीटली एलिमिनेट जब तक कोविड नहीं हो जाता चाइना से, तब तक हम ये जो लॉकडाउन वाली स्ट्रैटेजी है उसको हम कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, यानी कि कोशिश है चाइना की जब तक कंप्लीटली सप्रेस नहीं होता कोविड तब तक ये लॉकडाउन्स हैं या बहुत स्ट्रिक्ट कंडीशन में जो लॉकडाउन लगाए जा रहे हैं, सोशल आइसोलेशन, कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग, ये सब स्ट्रैटेजीज कंटिन्यू करी जाएंगी। देखो, महामारी के चलते बहुत जरूरी भी था, भारत में भी लॉकडाउन लगाए गए थे, लेकिन डेफिनेटली अब फ्रॉम टाइम टू टाइम हम हमने ये भी सोचना है ना कि चलो कोविड तो जिंदगी भर रहने वाला है, तो अभी सीजनल, अभी बार, अभी थोड़ा बारिश हुई थी, अभी थोड़ा अभी विंटर्स भी आने वाले हैं, अभी लोगों को बीमार हैं, लोगों को खांसी जुकाम है, सब कुछ है, तो कहीं ना कहीं वो कोविड ही है। आप घर पे तो नहीं बैठ सकते ना, सारी जिंदगी तो घर पे नहीं बैठ सकते कि एक वायरस के कारण आप घर पे बैठ जाएं। कितना इकोनॉमिक कॉन्ट्रैक्शन हमने भी देखा था। अब कहीं ना कहीं ये जीरो कोविड पॉलिसी के चलते चाइना में भी बहुत इकोनॉमिक कॉन्ट्रैक्शन देखा जा रहा है। माना यह जाता है कि ये स्ट्रिंजेंट लॉकडाउन वाली जो पॉलिसी है, जीरो कोविड पॉलिसी है, जी ये जी जिनपिंग की लेगेसी है, क्योंकि जी जिनपिंग को बहुत क्रिटिसाइज करा गया था जब कोविड ये महामारी जब शुरू हुई थी, और खास करके तब जब डोनाल्ड ट्रंप प्रेसिडेंट थे अमेरिका के, तो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि जी जिनपिंग एक कम्युनिस्ट लीडर हैं, बहुत टोटलिटेरियन है। चाइना ये बात भी सामने नहीं प्रकट कर पा रहा कि कितने लोगों की मौत हुई है कोविड के चलते। कहीं ना कहीं जी जिनपिंग की ये जो पॉलिसी है, zero covid policy, that is a counter to the western model of democracy. तो अगेन अब यहाँ पे ईगो की बात आती है, लेकिन जी जिनपिंग की ईगो या जी जिनपिंग की economic policy with Chinese characteristics, that is costing quite a lot to the common Chinese people, to the आम आदमी ऑफ चाइना। ना उसके बाद चाइना के रियल एस्टेट मार्केट की हम यहाँ पे बात करें। देखिए, रियल एस्टेट जो है ना, किसी भी इकोनॉमी के लिए, चाहे वो भारत है, चाहे वो चाइना है, चाहे वो कोई भी देश है, चाहे वो ईरान है, सिग्निफिकेंट रोल प्ले करता है उस कंट्री की इकोनॉमी में। तो अब डेफिनेटली अब चाइना के रियल एस्टेट सेक्टर की बात करें तो that has property prices, they have continue to fall in the last one year और सो, इन इलेवन स्ट्रेट मंथ्स।
और बहुत सारे लोग ना प्रोटेस्ट कर रहे हैं, बहुत सारे लोगों के अंदर अभी विश्वास नहीं आ पा रहा। खास करके देखिए जो सोसाइटीज़ बना रहे हैं, जो फ्लैट्स बना रहे हैं, जो you know इस तरह के जो सेलर्स हैं ना, लोगों को जो सेल कर रहे हैं घर बना के, रेजिडेंशियल प्लेसेस बना के, कमर्शियल प्लेसेस बना के, लोगों के अंदर अभी ट्रस्ट इतना नहीं आ पा रहा कि वो ये घर खरीदें कि ना खरीदें, ठीक है, बिकॉज ये जो प्रोजेक्ट्स हैं ये टाइम पे डिलीवर नहीं हो पा रहे हैं, एग्जीक्यूट नहीं हो पा रहे हैं। अब जो बिल्डर्स हैं उन्होंने बहुत सारी पेमेंट्स ली हुई है लोगों से, लेकिन वो टाइमली उनको डिलीवर नहीं कर पा रहे हैं। Again because of zero covid policy है, वो भी क्या करें, कैसे वो ऑपरेट करें, ठीक है। अब इसके चलते कितने सारे लोग हैं खास करके जो इनफॉर्मल इकॉनमी में काम करते हैं, उनको बेरोजगारी देखने को मिल रही है। और यहाँ पे अगर हम बात करें क्रेडिट मार्केट की, तो क्या आप जानते हैं यहाँ पे लगभग 26% जो कि चाइना का टोटल बैंकिंग सेक्टर क्रेडिट है वो होम लोन्स में है। अब लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, लोग कह रहे हैं कि हम घर नहीं खरीदेंगे। लोगों ने, अब कोई नॉर्मल आदमी है जिसने लोन लिया हुआ है, लोन के बदले उसने कुछ चीज गिरवी भी रखी हुई है जिसको मॉर्टगेज कहते हैं, ठीक है, गिरवी रखना। अब चाहे वो ज़मीन हो सकती है, चाहे वो सोना हो सकता है, अगर आप लोन अपना वापस नहीं कर पाएंगे टाइम पे तो आपका डेफिनेटली जो भी चीज़ आपने गिरवी रखी है तो बैंक वो चीज़ आपसे ले लेगा। लेकिन प्रोटेस्टर्स कह रहे हैं कि हमारे पास पैसे ही नहीं है तो हम कैसे घर खरीदें, हमको डेवलपर्स पे, बिल्डर्स पे भी विश्वास नहीं है, हमने तो बहुत टाइम से पैसे दिए हुए हैं लेकिन बिल्डर्स ने घर नहीं बनाए, फ्लैट्स नहीं बनाए, और उसके बाद हम अब लोन कैसे पूरा करें, ठीक है, हमको अपनी चीज़ मिली भी नहीं है और आप कैसे हमारी जो चीज़ गिरवी रखी है वो आप कैसे ले लेंगे। तो इस तरह के प्रोटेस्ट चल रहे हैं। लगभग 2.1 बिलियन, दो अरब, दो अरब युआन जो हैं, जो कि गिरवी रखे हुए थे, that is being impacted by the protest. तो किसको नुकसान है? चाइना के बैंकिंग सेक्टर को नुकसान है। क्या आप ये जानते हैं कि चाइना का जो रियल एस्टेट सेक्टर है वो लगभग वन थर्ड ऑफ चाइनाज इकोनॉमी को कंट्रीब्यूट करता है। इन टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट की हम बात करें, in terms of contribution to GDP, that is quite a lot. 33% of China's economy is in real estate. अब यहां पे अगर हम एस एंड पी ग्लोबल रेटिंग्स की बात करें, उनका ये प्रोडिक्शन है कि रियल एस्टेट सेक्टर लगभग 30% ड्रॉप देख सकता है, यानी कि 30% कम सेल्स होंगी। इतनी ज्यादा जो रिडक्शन है वो तो ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस के दौरान भी आज से 14 साल पहले दुनिया भर में इतना ज्यादा नुकसान देखने को नहीं मिला था जितना इस साल चाइना में देखने को मिल सकता है as far as the reduction in the sales of real estate is concerned. तो ये बहुत ज्यादा क्रिटिकल पर्सपेक्टिव बनता है as far as China's economy is concerned. आपको एवरग्रांडे का क्राइसिस तो याद ही होगा, पिछले साल की बात है। एवरग्रांडे एक बहुत बड़ी रियल एस्टेट डेवलपर कंपनी है चाइना की, ठीक है, जो कि इंटरनेशनली हांगकांग के स्टॉक एक्सचेंज मार्केट में भी लिस्टेड है और ये 1996 में इस कंपनी के ऑपरेशंस को शुरू करा गया था। 300 अरब, 300 बिलियन डॉलर्स का कर्जा था इस कंपनी के ऊपर, 300 बिलियन डॉलर्स का डेट लिया था। डिस्पाइट द फैक्ट कि इतनी बड़ी कंपनी है, इतने सारे पैसे लोगों से तो लिए ही लिए थे घर बनाने के लिए, सोसाइटीज बनाने के लिए, कमर्शियल कॉम्प्लेक्सेस बनाने के लिए, लेकिन मार्केट से भी 300 बिलियन डॉलर्स बोरो किए थे, वो नहीं कर पाए वापस।
ठीक है। और एवरग्रांडे रियल एस्टेट के अलावा इन रिन्यूएबल एनर्जी बिजनेस में भी इन्वॉल्व है। तो जस्ट एक वैल्यू एडिशन के तौर पे आपको एवरग्रांडे का क्राइसिस यहाँ पे थोड़ा सा आपको रिमाइंड कराना चाह रहा था कि ये जो क्राइसिस है, ये जो कॉन्ट्रैक्शन है चाइना की इकॉनमी में, अब हम बात करते हैं कि अभी बहुत सारे देशों में इकॉनमी कंट्रैक्ट कर रही है, <clears throat> इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा है, तो चाइना कोई स्पेशल केस नहीं है। और आपको ये भी बात बता दूं कि चाइना में डेमोग्राफिक डिविडेंड भी चाइना के फेवर में नहीं है। तो ये मौका है, ये भारत के लिए बहुत अच्छा मौका है। अभी कोविड के चलते कितना इस बात को भी मोबिलाइज करा गया था कि क्यों ना सारी की सारी जो सप्लाई चेन फैसिलिटीज हैं वो इंडिया में हम शिफ्ट कर दें, क्यों नहीं इंडिया अट्रैक्ट कर सकता फॉरेन इन्वेस्टमेंट को। जो विदेशी इन्वेस्टर्स हैं जो कि चाइना में इन्वेस्ट कर रहे थे कोविड से पहले, वो भारत में क्यों नहीं इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो अगेन अगर एक स्लोइंग चाइनीज इकोनॉमी है, that is good for India, हम इस बात का लेवरेज उठा सकते हैं। तो ये दोनों ही फैक्टर्स, एक वीक रियल एस्टेट सेक्टर और साथ में जीरो कोविड पॉलिसी, दोनों ही चीजों ने बहुत बुरी तरह से इंपैक्ट करा है चाइना की इकोनॉमी को। लोकल गवर्नमेंट यानी कि वहां की जो अर्बन लोकल बॉडीज की बात करें, उनके बजट्स को ड्रेन आउट कर दिया है। इस साल के पहले महीने में चाइना का जो फिस्कल रेवेन्यू था वो लगभग 9% कम है <clears throat> और इसके चलते बहुत सारे जो सिविल सर्वेंट्स हैं, जो कि आपके सरकारी ऑफिशियल्स हैं, उनको उन, उनको सैलरीज नहीं मिल रही है। ठीक है, अब उनको सैलरीज नहीं मिलेंगी तो कैसे वो बाहर से कुछ चीज़ें खरीद पाएंगे, कंजम्पशन नहीं होगा। अगर वर्कर्स को सैलरी नहीं मिलेगा तो वो ऑब्वियसली उनकी जो परचेजिंग पावर कैपेसिटी है वो कम होगी। That will definitely impact on consumption, thereby on the GDP. बहुत सारी पब्लिक सर्विसेज हैं उसको सस्पेंड कर दिया गया है। ठीक है, तो ये बहुत ज़्यादा एक चिंता का विषय है जो कि हमारे सामने प्रकट किया गया है इस आर्टिकल में। नाउ उसके बाद दोस्तों अगला आर्टिकल जो हम डिस्कस करेंगे, यहाँ पे हम बात करेंगे finer steel a better frame. ये आर बाला सुब्रमण्यम ने आर्टिकल लिखा है। तो यहाँ पे हम बात करेंगे मिशन कर्मयोगी के बारे। तो पहले तो हम पीपल सेंट्रिक गवर्नेंस की बात करें। देखिए यहाँ पे मोदी जी के एक भाषण में उन्होंने क्या बोला था कि आज 21वीं सदी का जो भारत है वो पीपल सेंट्रिक गवर्नेंस की डिमांड कर रहा है। ठीक है, और पीपल सेंट्रिक गवर्नेंस बहुत ज्यादा जरूरी है, ये अप्रोच बहुत ज्यादा जरूरी है। तो देखिए आप अभी सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं। अब देखिए सिविल सर्विसेज में आपने सुना होगा अपने पेरेंट्स से, ग्रैंड पेरेंट्स से कि किसी ज़माने में कलेक्टर का बहुत रुतबा होता था, डीसी हो, एसएसपी हो। आज देखिए आज क्या एक नौकरी है, आपने नौकरी करनी है। ठीक है, आज वो रुतबे वाली बात इतनी नहीं रही है कि आपको लाल बत्ती में घूमने को मिल रहा है या आपको मैच के टिकट्स के आपको वहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट टिकट्स मिल रही हैं। आपको काम करना है, काम करेंगे तो ही आप अपनी नौकरी में सर्वाइव कर पाएंगे। और अच्छी बात भी है कि थोड़ा सा परफॉर्मेंस बेस्ड स्ट्रक्चर जो है ब्यूरोक्रेसी में देखने को मिल रहा है, जिसको हम कॉर्पोरेट कल्चर भी कहते हैं। तो वो अच्छी बात है, बुरी बात नहीं है। बिकॉज वाई, लोगों की एस्पिरेशंस हैं, लोगों की डिमांड्स हैं, लोग अब बेवकूफ़ नहीं हैं। अगर लोग आपको वोट कर रहे हैं, लोग एमएलएस को, एमपीज को वोट कर रहे हैं, तो आज के टाइम पे इंफॉर्मेशन का ज़माना है, उनको सब पता है, पब्लिक है सब जानती है। जैसे हम कहते हैं ना, बहुत फेमसली कहते हैं कि पब्लिक है सब जानती है। राजेश खन्ना की एक मूवी में भी एक ये गाना था। तो अब लोगों को आप बेवकूफ़ नहीं बना सकते हैं। तो डेफिनेटली गवर्नेंस, चाहे वो सुनामी हो, चाहे वो महामारी हो, चाहे वो कोई भी ऐसी गंभीर समस्या हो, गवर्नेंस, प्रशासन जो है वो लोगों के प्रति होना चाहिए, ठीक है। अच्छा प्रशासन देना, अच्छा शासन देना बहुत जरूरी बात है, ठीक है। अब यहाँ पे जैसे अभी आपको मैंने इंफॉर्मेशन एज के बारे में बताया, तो लोग जो छोटे शहरों में रह रहे हैं, गांव में रह रहे हैं, वो कनेक्टेड हैं दुनिया के साथ, उनको आप बेवकूफ़ नहीं बना सकते हैं। उनकी एस्पिरेशंस हैं, उनके अपने ख्वाब हैं, वो भी पढ़ना लिखना चाहते हैं, वो भी शहरों में आना चाहते हैं। अब अगर हम कहें कि सिर्फ उनको आप फ्री में आटा, चावल, दाल, चीनी ये सब बांटते रहें, यानी कि जो विधायक हैं, जो एमएलएज हैं या जो लोकल एमपीज हैं, कि ये सब कुछ बांटने से ही वो खुश रहेंगे, तो ऐसी बात नहीं है। वो एक्टिवली क्लेम्स अपने मेक कर रहे हैं ऑन द स्टेट, और वो ज़्यादा एम्पावर फील करते हैं अपनी पॉलिटिकल चॉइसेस से, ठीक है। <clears throat> डेफिनेटली वो चाहते हैं कि उनकी ज़िंदगी में सुधार आए। सीधी सी बात है, the quality of life can be enhanced by good governance. If the governance is not good, how can you enhance the quality of life? तो हम ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की बात करें, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की बात करें, ये सब इंडेक्सेस किसी काम के नहीं है अगर अच्छा प्रशासन नहीं है। तो दुनिया जुड़ी हुई है, इंटरकनेक्टेड है। तो क्या रशिया यूक्रेन में क्या चल रहा है, वो यहाँ पे भारत में जो गांव है वहां पे गांव के लोगों को भी पता है कि रशिया यूक्रेन में क्या चल रहा है, ठीक है। वो जमाना नहीं है कि सिर्फ लोगों को अखबार की ही वेट करनी पड़ती है, सुबह अखबार आएगा या दूरदर्शन में वो न्यूज़ सुनेंगे या रेडियो में न्यूज़ सुनेंगे, उनको पता लगेगा कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। आज के टाइम पे हर एक सेकंड पे लोगों को न्यूज़ मिल रही है, और ये अच्छी बात भी है क्योंकि अगर इंफॉर्मेशन एज है, इंफॉर्मेशन का जमाना है, तो हम इन्फॉर्म्ड सिटीजनरी की यहाँ पे बात करते हैं, जिसके चलते जो पॉलिटिकल सिस्टम है वो और मैच्योर बनता है। अब जो पॉलिटिशियंस हैं ना, they have to be on their toes, they have to deliver, they have to perform. So politicians have to perform, the bureaucrats have to perform, only then can the government sustain, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट हो चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट हो। तो अगर इलेक्शन मैनिफेस्टो के टाइम पे या कैंपेनिंग के टाइम पे जो विधायक हैं, जो पॉलिटिशियंस हैं, पॉलिटिकल पार्टीज हैं, अगर उन्होंने बड़ी बड़ी प्रोमिसेस करी थी हेल्थ सेक्टर से पर्टिनेंट, एजुकेशन से पर्टिनेंट, उनको डिलीवर करना पड़ेगा। और प्रधानमंत्री जी भी क्या कहते हैं, जन भागीदारी की बात करते हैं, सबका साथ, सबका विकास और सबका प्रयास, सबका सहयोग, तो वो बहुत जरूरी है, कोऑपरेशन बहुत जरूरी है। और नई टेक्नोलॉजीज जो डेवलप हो रही है उसके चलते जो पॉसिबिलिटीज हैं गुड गवर्नेंस की वो और बढ़ती हैं। टेक्नोलॉजी से गवर्नेंस सुधर सकती है कि नहीं सुधर सकती है वो एक डिफरेंट डिबेट है, लेकिन नई टेक्नोलॉजीज एक स्कोप जरूर रखते हैं जिसके चलते हमारा जो प्रशासन है वो बेहतर हो सकता है। पार्टनरशिप स्टेट की बात करें तो कोई भी काम अकेला सरकार नहीं कर सकता और सरकार को हर एक काम अकेले करने की जरूरत भी नहीं है। आपको सिविल सोसाइटी को, आपको एनजीओ को, प्राइवेट सेक्टर को बीच में इन्वॉल्व करना चाहिए। तो यहां पे एक नया कंसेप्ट आता है पार्टनरशिप स्टेट का, और महामारी के चलते, कोविड के चलते इस कंसेप्ट को बहुत अच्छी तरह से सामने हमारे रखा गया है। और ये अब अगर आप दोस्तों, अगर इसके ऊपर आपको आर्टिकल आता, इसके ऊपर आपको क्वेश्चन आता है इस थीम के ऊपर GS 2 में आता है, या अगर एसए में आप इस थीम के ऊपर कुछ लिख रहे हैं, या इवन अगर आप पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का अगर आपका ऑप्शनल है तो वो भी अगर आप रखते हैं, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। और आप इस आर्टिकल में से जो हम चीज़ें डिस्कस कर रहे हैं वो आप कोट भी कर सकते हैं, लिख भी सकते हैं।
ठीक है, अब कोऑर्डिनेटेड एफर्ट्स की हम बात करें, महामारी के चलते हमने देखा, देखिए अब जितना मर्जी आप प्रो बीजेपी हो, एंटी बीजेपी हो, जितना मर्जी हम पोलराइज्ड हो, अब चलो ये बात तो हम नहीं, अब यहाँ पे तो हम अग्री कर सकते हैं कि सरकार ने अपनी तरफ से पूरा किया जो वो कर सकते थे, है ना। चलो चाहे वो पीएमओ है, चाहे वो ministry of health and family welfare है, चाहे वो नीति आयोग है, चाहे वो Indian council of medical research है, बाकी जो केंद्र सरकारी ऑर्गेनाइजेशंस है, राज्य सरकारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, सबने कोलैबोरेटिवली यहाँ पे एफर्ट करा along with the international bodies like WHO and the state governments. और इसके चलते यहाँ पे देखिए, अब हम वैक्सीन मैत्री की बात करें, कहाँ जब महामारी आई थी हमको कुछ भी नहीं पता था कोविड के बारे, और कहाँ विद इन वन ईयर हमने वैक्सीन भी बनाई। भारत बायोटेक की हम बात करें, ठीक है, चलो अगर हम कोविशील्ड की भी बात करें, चलो वो ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका वैक्सीन के ऊपर बेस्ड था, लेकिन भारत को बहुत प्रेस करा गया कि Bharat is the pharmacy of the world, यहाँ पे इतनी सारी वैक्सीन बनाई जा रही हैं सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया में। तो इतने कम समय में हमने काफी ग्लोबल स्टेज पे भी बहुत हमने प्रेज अटेन करी। वो किसके कारण? ये कोऑर्डिनेटेड एफर्ट के कारण था। प्राइवेट सेक्टर ने, सिविल सोसाइटी, वॉलंटियर ग्रुप्स की बात करें तो कोविड के चलते चाहे वो लोगों को सैनिटाइजर्स बांटना था, चाहे वो माइग्रेंट्स, अगर देखिए माइग्रेंट क्राइसिस के चलते बहुत सारे ऐसे मजदूर थे, बहुत सारे ऐसे लोग थे जो कि कहीं भी नहीं जा सकते थे, ना वो अपने गांव जा सकते थे और उनको यहाँ पे अपने शहरों में से भी नौकरी से निकाल दिया गया था। तो उनको मास्क बांटना, कोविड के बारे में बताना, ठीक है, सोशल डिस्टेंसिंग के बारे में बताना, उनको बिस्किट्स बांटना, उनको खाना बांटना, लंगर लगाना, चाय का लंगर लगाना, तो इस तरह की जो तमाम एक्टिविटीज हैं सरकार अकेले नहीं कर सकती। तो इसमें सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले यहाँ पे किया गया था। वायरस के बारे में इंफॉर्मेशन स्प्रेड करना, because let's be honest, doctors को ही नहीं पता था इस वायरस के बारे, तो आप और हम तो फिर भी बहुत, हम बहुत नॉविस है इस चीज में। तो यहाँ पे बात की जाती है टीम एफर्ट की, टीम इंडिया की। तो यहाँ पे कंसेप्ट हमारा पार्टनरशिप स्टेट का सामने आता है। फिर यहाँ पे बात करें मिशन कर्मयोगी के बारे, ठीक है। सो दोस्तों यहाँ पे हमने क्या समझना है, यहाँ पे ये बात समझनी है कि मिशन कर्मयोगी जो है, अब देखिए नई चुनौतियां हमारे सामने हैं, नए चैलेंजेस हमारे सामने हैं, तो बहुत जरूरी है कि इस तरह के चेंजिंग सर्कमस्टांसेस में, चेंजिंग टाइम्स में जो ब्यूरोक्रेसी है वो भी अपने आप को इवॉल्व करे। तो यहाँ पे क्रेडिट शेयरिंग की बात आती है, स्किल्स ऑफ कोलैबोरेशन की बात आती है, तो वो इनसिक्योरिटी बीच में लेके आना कि भी उसकी प्रमोशन हो जाएगी, उसको ज़्यादा अच्छे नंबर मिलेंगे या उसको प्रेसिडेंशियल मेडल मिल जाएगा, तो ये सब नहीं। यहाँ पे क्रेडिट शेयरिंग की बात है, जब कोई मुसीबत है, जब कोई समस्या है, आपको टीम एफर्ट दिखाना बहुत ज़रूरी है, चाहे आप डीसी हो, चाहे आपका रैंक जो मर्जी हो, नीचे है ऊपर है, वट एवर इट इज. तो कोलैबोरेटिव अप्रोच की बात आती है, ठीक है। ये भी बहुत ज़रूरी है समझना ब्यूरोक्रेसी को कि आज के टाइम पे बहुत इनोवेशन तो है, लेकिन काफी ऐसी डिजिटल टेक्नोलॉजीज हैं जो कि डिसरप्शन की तरह भी एक्ट कर रही हैं। उन टेक्नोलॉजीज को समझना, ठीक है, बिकॉज अगेन पर्पस क्या है, लोगों की लाइफ को बेटर करना, क्वालिटी ऑफ लाइफ को एनहांस करना। तो कैसे वो टेक्नोलॉजी लोगों की लाइफ को एनहांस कर सकती है amidst this chaos, amidst this crisis, उस बात को समझना बहुत जरूरी है। तो बहुत जरूरी थी, बहुत आवश्यकता थी ऐसे मिशन कर्मयोगी के बारे जो कि डिजाइन कर सकता है, जो कि capacity building of the civil servants को बिल्ड कर सकता है और उनको ट्रेन कर सकते हैं।
अब यहाँ पे तीन ट्रांजिशंस की बात करी गई है। पहली बात तो पहला जो ट्रांजिशन है इस मिशन कर्मयोगी के चलते वो तो सरकारी ऑफिशियल्स के माइंडसेट में है कि भाई आप केवल सरकारी कर्मचारी नहीं हैं कि आप 60 साल तक बैठे हैं, उसके बाद आप अब चलो, अब तो चलो पेंशन भी नहीं आती है, अगर आपकी अभी रिक्रूटमेंट होती है तो 2004 के बाद जिसकी भी रिक्रूटमेंट हुई है, किसी भी अगर हम सेंट्रल सर्विसेज की बात करें, स्टेट जॉब स्टेट सर्विसेज की बात करें, तो उसको पेंशन नहीं मिलती है, है ना, एनपीएस के चलते। लेकिन अब आप वो माइंडसेट नहीं रख सकते हैं कि अभी हम एक सरकारी दामाद बन गए हैं कि भाई अब हमको बुढ़ापे तक, रिटायरमेंट तक कोई छेड़ नहीं सकता। कर्मयोगी आपको काम करना ही पड़ेगा। आप बहुत सौभाग्य हैं कि आपको नौकरी मिली है, आप सिविल सर्वेंट बने हैं, लाखों करोड़ों लोग आपके साथ कंपीट करते हैं और आपको वो अवसर मिला है कि आप लोगों की सेवा कर सकते हैं। सिविल सर्वेंट लोगों की सेवा करनी है, that is what a civil servant is. तो आपको वो माइंडसेट चेंज करना पड़ेगा, आपको अपने वर्क प्लेस का जो माइंडसेट है वो भी चेंज करना पड़ेगा। अगर वो अप्रोच आपके वर्क प्लेस में है, आपके जो सबॉर्डिनेट्स हैं, जो आपके ऑफिशियल्स हैं, उसमें ये अप्रोच है कि देखा जाएगा क्या होगा, सब चलता है टाइप एटीट्यूड, वो नहीं चलने वाला। और आपकी परफॉर्मेंस को रिपीटेडली इवैल्यूएट किया जाएगा तो ही बात बनेगी, ठीक है। अगर आप परफॉर्म नहीं कर रहे हैं तो आपको फिर आपको छुट्टी दे देनी चाहिए, फिर आपके ऊपर टैक्स, आपके ऊपर सरकार इतना सारा टैक्स पेयर्स मनी क्यों वेस्ट करे। और तीसरा जो ट्रांजिशन है वो कैपेसिटी बिल्डिंग अपैरेटस की बात करता है। अब जो इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क है ऑफ मिशन कर्मयोगी, अब उसकी बात करें, एक तो आता है हमारा prime minister human rights council, ठीक है, ह्यूमन रिसोर्स काउंसिल, उसके बाद कैबिनेट सेक्रेटेरिएट कोऑर्डिनेशन यूनिट आ जाता है, फिर आपका सीबीसी यानी कि कैपेसिटी बिल्डिंग कमीशन, और एक स्पेशल पर्पस व्हीकल कर्मयोगी भारत। तो ये चार पिलर्स हैं इस मिशन कर्मयोगी के। तो अगर मैं बात करूं अगर इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर के, तो आपके सामने यहाँ पे वो अवेलेबल भी है चार्ट में, तो यहाँ पे हम समझेंगे। तो पीएम्स एचआर काउंसिल ये एपेक्स बॉडी है जो कि स्ट्रेटेजिक डायरेक्शन, स्ट्रेटेजिक दिशा देगी कैपेसिटी बिल्डिंग रिफॉर्म्स के लिए। उसके बाद अगर हम एसपीवी की बात करें, स्पेशल पर्पस व्हीकल, तो जो आईगॉट या आपका जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है उसको ये ओन करेगा, जो स्पेशल पर्पस व्हीकल ये इसको ओन करेगा, जिसके चलते वर्ल्ड क्लास ट्रेनिंग ब्यूरोक्रेट्स को दी जाएगी। अब यहाँ पे लगभग जो कॉस्ट है सारे के सारे जो सिविल सर्वेंट्स हैं उनको ट्रेनिंग प्रोवाइड करने का over a period of five years वो 510 करोड़ के आसपास है। यानी कि एनुअल सब्सक्रिप्शन जो है वो कितना बनता है पर सिविल सर्वेंट, लगभग चार सौ इकतीस रुपए, जो कि चार्ज किया जाएगा by the special purpose vehicle, जो कि जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है आईगॉट उसको ओन करेगी। चलिए, तो अगेन यहाँ पे आपके सामने स्ट्रक्चर है, प्राइम मिनिस्टर्स एचआर काउंसिल की बात करें which is at the apex. अब इसमें चेयरपर्सन, जो चेयरपर्सन है वो ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर हैं, साथ में कुछ you know गिने चुने जो यूनियन मिनिस्टर्स भी हैं, स्टेट चीफ मिनिस्टर्स भी हैं, और काफ़ी ऐसे लोग हैं, एमिनेंट लोग हैं from you know different fields, from all walks of life. और साथ के साथ यहाँ पे दिशा दी जाएगी apex body which will be driving and providing strategic direction to the mission Karmayogi programme. फिर कैपेसिटी बिल्डिंग कमीशन की बात करें, राइट, और साथ के साथ अगर हम स्पेशल पर्पस व्हीकल की बात करें तो थोड़ा प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू आपके लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ पे इसको हम थोड़ा मार्क कर लेते हैं।
कि जो स्ट्रक्चर है एसपीवी का, तो पहले तो लीगल लीगैलिटी की बात करें तो this is a company under section 8 of the Companies Act, जिसमें 100% सरकार की ही ओनरशिप है, ठीक है। और अगेन जैसे आपको मैंने बताया कि जो एनुअल सब्सक्रिप्शन है वो लगभग 430 रुपये प्रति ब्यूरोक्रेट है। और ये आपको इंपॉर्टेंट बात जो याद रखनी है वो ये है कि जो स्पेशल पर्पस व्हीकल है this will own and operate जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है आपका आई गॉट का, जो कि सिविल सर्वेंट्स को वर्ल्ड क्लास ट्रेनिंग प्रोवाइड करेगा। नाउ अब पोस्ट कोविड BANI की बात करें, यानी कि brittle, anxious, non linear and incomprehensible world, post pandemic भी लोगों को बहुत चिंताएं हैं, बहुत ज्यादा वरीज हैं, बहुत ज्यादा कंसर्न्स हैं, और ये कंसर्न्स और बढ़ेंगे। अब लोग डर में रह रहे हैं, ठीक है। लोगों ने अपने लव्ड वंस को देखा मरते हुए। सेकेंड वेव की अगर हम बात करें, लोग सड़कों पे मर रहे थे, ऑक्सीजन सिलेंडर्स नहीं थे, कहा जाता है कि कंप्लीटली सरकार का फेलियर था, हेल्थ एडमिनिस्ट्रेशन। अब we never foresaw that opportunity, we never foresaw a probability like that coming जब सेकेंड वेव आया था, तो लोगों ने अपने लव्ड वंस को खोया, बहुत सारे लोग मरे, ठीक है। हेल्थ को, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को रीवैम्प करने का बहुत एक सुनहरा अवसर है पोस्ट पैंडेमिक के टाइम्स में, लेकिन लोग घबराए हुए हैं कि भाई क्या पता कल को फिर से बीमारी आ जाए। लेकिन जरूरी बात यह है समझना कि भाई अब सिविल सर्वेंट्स का जो रोल है, ब्यूरोक्रेट्स का जो रोल है, पोस्ट पैंडेमिक फेज में और ज्यादा इंपॉर्टेंट और क्रिटिकल होने वाला है। अब प्रधानमंत्री जी बार बार कहते थे मिनिमम गवर्नमेंट मोर गवर्नेंस, तो यानी कि आप गवर्नमेंट को ज़्यादा हैवी ना रखें, ज़्यादा हर जगह इतने सारे मिनिस्टर्स हो, हर जगह इतने सारे ब्यूरोक्रेट्स हो और फिर भी प्रशासन अच्छा नहीं है तो उसका क्या फ़ायदा। तो फोकस किस पे होना चाहिए, ज़्यादा गवर्नेंस के ऊपर। तो जो भी इमर्जिंग प्रॉब्लम्स हैं लोगों की, उससे क्या, उससे कैसे डील किया जा सकता है अच्छे प्रशासन के चलते, और इसके चलते माइंडसेट में और इवन कैपेसिटीज में और इवन कॉम्पिटेंसीज में एक बहुत ज़्यादा क्वांटम शिफ्ट की रिक्वायरमेंट है, specially in the civil servants. तो ट्रांसफॉर्मिंग गवर्नेंस की हम बात करें तो नई नई टेक्नोलॉजीज आ रही हैं विच इज रीडिफाइनिंग कि कैसे goods and services they can be rendered, ठीक है। अब जैसे आज के टाइम पे फेसलेस हम you know transactions की बात करें, फेसलेस कनेक्टिविटी की बात करें, ड्रोन डिलीवरीज हैं, ऑनलाइन लर्निंग है, डिजिटल यूनिवर्सिटीज हैं, तो इंडिया रैपिडली बदल रहा है। पैंडेमिक के चलते ये मौका इंडिया के सामने है कि कैसे इंडिया टेक्नोलॉजी के साथ चेंजेस लेके आ सकता है <clears throat> अपनी डे टू डे लाइफ में। यानी कि पैंडेमिक आए लेकिन फिर भी काम रुका नहीं, काम चलता रहा। और इसी तरह से कैसे प्रशासन में भी टेक्नोलॉजीज इनकॉर्पोरेट की जा सकती हैं ताकि और इजी तरीके से और एक्सेसिबिलिटी से और अफोर्डेबिलिटी से ये गुड्स एंड सर्विसेज इफेक्टिवली लोगों तक पहुंचाई जा सके। अंत में आज के टाइम पे वर्क फ्रॉम होम का कल्चर है, तो ब्यूरोक्रेट्स के लिए क्या स्लोगन है, वर्क फ्रॉम एनीवेयर। आप कहीं से भी काम कर रहे हैं, आपका उद्देश्य क्या है, आपका ऑब्जेक्टिव क्या है कि आपने अच्छा प्रशासन देना है सिटीजन्स को, ठीक है। ये एक नॉर्म बनना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो रिक्वायरमेंट क्या है? रिक्वायरमेंट है सिविल सर्वेंट्स की जो कि केवल कमिटेड नहीं है लेकिन कॉम्पिटेंट भी है, एफिशिएंट भी है, उनमें वो क्षमता है कि वो डिलीवर कर सके on this evolving mandate, mandate of people centric governance.
चलिए सो दोस्तों क्वेश्चन ऑफ द डे क्या बनता है? There has been a quantum shift in citizen centric governance since the onset of the pandemic. क्या आप इस बात से सहमत हैं कि नहीं? आपने 250 शब्दों में बताना है। तो दोस्तों अगर आपने ये क्वेश्चन देखना है तो आप, मैं अपने आप को हाइड भी कर लेता हूं, आप ये क्वेश्चन को देख भी सकते हैं। यहाँ पे आप देख लीजिए क्वेश्चन को। चलिए तो बाकी दोस्तों आज बेस्ट आंसर हम टेलीग्राम के ग्रुप में ही शेयर कर देंगे। यदि आपने जो क्वेश्चन ऑफ द डे है ये आपने कहाँ पोस्ट करना है, हमारा जो Telegram Group है editorials with mains answer writing, तो अभी आप वीडियो देख रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ये लिंक दिखाई देगा, इसको क्लिक करेंगे आपको हमारे टेलीग्राम चैनल के टुवर्ड्स रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा। यदि नहीं करा जाता तो आपने क्या करना है, आपने हमारे इस नंबर पे six two eight zero one double three one double seven, इस नंबर पे आप अपनी टेलीग्राम की जो ऐप है उसे एक मैसेज ड्रॉप करें और हमारी टीम के द्वारा आपको ऐड कर दिया जाएगा। तो बेस्ट आंसर जो है आज का वो टेलीग्राम पे हम पिन कर देंगे शाम को छह बजे। बाकी दोस्तों जाने से पहले आपको क्विक एडवर्टाइजमेंट की इन्फॉर्मेशन मैं देना चाहता हूं, वो है हमारी प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज। दोस्तों प्रीलिम्स को अब कुछ ही टाइम रह गया है, सेवन एट मंथ्स। अब देखिए ये वाला साल खत्म होने वाला है, ठीक है। सो अब लगभग हम बात करें तो less than ninety days are left for this you know year to end. Now अब डेफिनेटली प्रीलिम्स की चिंता बहुत सारे कैंडिडेट्स को रहती है, बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं जिनको इस बात का फेयर होता है, भय होता है कि हम कैसे प्रीलिम्स को निकालेंगे, ठीक है। प्रीलिम्स इंक्रीजिंगली कॉम्पिटिटिव हो रहा है, डिफिकल्ट हो रहा है। किसी भी इंस्टीट्यूट को नहीं पता, चाहे वो हम अपनी बात करें किसी और इंस्टीट्यूट की भी बात करें कि कैसे क्वेश्चंस आने वाले हैं। तो कोई भी चीज़ हंड्रेड परसेंट प्रूफ नहीं होती है, लेकिन प्रैक्टिस एक ऐसी चीज़ है जो कि आप कर सकते हैं, वो आपके हाथ में। जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना अपने इस भय को, उतना अपने इस फियर को ओवरकम कर पाएंगे। तो अगर आप ये टेस्ट सीरीज अवेल करना चाहते हैं दोस्तों तो अभी इसकी जो प्राइस है वो फोर थाउजेंड फोर्टी नाइन है, थर्टी थ्री परसेंट ऑफ चल रहा है। वैसे इसकी प्राइस सिक्स थाउजेंड थी। तो प्रीलिम्स 2023 आप इस कोड को यूज़ करके आप ये डिस्काउंट अवेल कर सकते हैं। और हमारे इन्फॉर्मेशन और इन्फॉर्मेशन लेने के लिए हमारे टोल फ्री नंबर पे भी हमको रीच आउट कर सकते हैं, one eight double zero eight nine zero three zero four three पर। चलिए सो दोस्तों मैं आपसे इजाज़त लेता हूं और आपको फिर से बहुत बहुत शुभकामनाएं दशहरे की। दोस्तों मिलूंगा आपको मैं कल और एनालिसिस के साथ। आप अपना ध्यान रखिए और पढ़ते रहिए। Thank you so much. जय हिंद।